बहुत स्वागत है आप सभी का दोपहर 12 बजे के बुलेटिन में India News पर। आपके साथ मैं अंजलि मुदगल। सबसे पहले आपको बता देते हैं इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज। झारखंड से इस वक्त की बड़ी खबर यह है कि जमीन घोटाले मामले में पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को मिल गई है जमानत। इस वक्त की ये बड़ी खबर, जमीन घोटाले मामले में हेमंत सोरेन को बड़ी राहत मिली है। झारखंड हाईकोर्ट ने बेल दी है। झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन जिन्हें जमानत मिल गई है। झारखंड से इस वक्त की ये बड़ी खबर, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जो कि जमीन घोटाले के मामले में जेल में बंद थे, अब रिहाई उनकी, जेल से उन्हें जमानत मिल गई है, बेल मिल गई है। देखिए, कई बार याचिकाएं दाखिल की गई, जब लोकसभा के चुनाव चल रहे थे उस दौरान भी तमाम कोशिशें हुई हेमंत सोरेन बाहर निकल सकें, प्रचार प्रसार में हिस्सा ले सकें, लेकिन उस वक्त कोर्ट से कोई राहत हेमंत सोरेन को नहीं मिली थी। और अब बड़ी जानकारी इस वक्त मिल रही है झारखंड से, जमीन घोटाले मामले में गिरफ्तार किए गए पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जमानत मिल गई है। जमीन घोटाले से जुड़ा यह पूरा मामला जिसमें हेमंत सोरेन को बेल मिल गई है। झारखंड से इस वक्त की ये बड़ी खबर, जेएमएम के लिए एक बड़ी खबर। झारखंड में विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं कुछ ही महीनों में, और उससे पहले बेल एक संजीवनी की तरह जेएमएम के लिए। मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़ गए हैं managing editor input Rakesh ji, साथ ही साथ आसिफ इकबाल भी मेरे साथ जुड़ गए। राकेश जी, पहले आपके पास आ रही हूं, कितनी बड़ी संजीवनी जेएमएम के लिए, कितनी बड़ी राहत हेमंत सोरेन के लिए?
देखिए, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और जेएमएम नेता हेमंत सोरेन को हाईकोर्ट से उनको जमानत मिली है और सबसे बड़ी राहत जेएमएम के लिए jharkhand high court ने उन्हें जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जमानत दी है। और केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी ने जेएमएम के नेता सोरेन को 21 जनवरी को गिरफ्तार किया था। तब उन्होंने ईडी की हिरासत में ही मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया था और उसकी कमान करीबी चंपई सोरेन को सौंप दी गई थी। उसके बाद उनकी पत्नी कल्पना सोरेन पार्टी की कामकाज देख रही हैं। तो ये जो है बड़ी खबर है खास तौर पर जेएमएम के लिए, और जेएमएम को एक कह सकती हैं कि एक बड़ी राहत, क्योंकि जिस तरह से रांची जमीन घोटाले मामले में जो है झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन जो है आरोपी हैं और हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया था और ईडी ने आरोप लगाया था कि हेमंत सोरेन ने अनाधिकृत रूप से बड़ंगई अंचल के 8.86 एकड़ जमीन पर कब्जा किया है। तो ये मामला जिस तरह से आगे बढ़ा था और उसके बाद आपने देखा था कि उनकी गिरफ्तारी हुई और आखिरकार अब जो है ये Jharkhand high court ने उन्हें जो है अब उनको बेल दे दिया है। तो एक तरह से कह सकते हैं कि झारखंड मुक्ति मोर्चा और hemant Soren के लिए एक जो है सुकून की खबर और झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं में जो है इसको लेकर खुशी की लहर है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। आसिफ भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। आसिफ, 8.86 एकड़ जमीन घोटाले से जुड़ा ये पूरा मामला जिसमें हेमंत सोरेन पिछले 6 महीने से जेल में बंद थे, बाहर कब आ रहे हैं? दर्शकों की जानकारी के लिए ये भी बताइए कि ये पूरा मामला आखिर था क्या?
बिल्कुल, देखिए सबसे पहले अंजलि मैं बताऊं आपको कि 150 दिन का ये जेल में रहने का उनका एक्सपीरियंस रहा। 150 दिन के बाद, मतलब ये इंसिडेंट ही कह लीजिए कि अभी अभी से ठीक 48 घंटे पहले ये जानकारी आई थी, कोर्ट से ही ये जानकारी आई थी कि उनको अभी जमानत नहीं मिलेगी, 12 जुलाई तक कम से कम वो रहेंगे, क्योंकि उनके जो हिरासत की अवधि थी वो और बढ़ा दी गई थी। लेकिन आज हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी और जैसा कि हमारे वरिष्ठ राकेश जी ने बताया कि इस वक्त जेएमएम के लिए संजीवनी बूटी की तरह है, क्योंकि साफ तौर पर समझिए कि जो सबसे बड़ा लीडर हो, जैसे आपको याद होगा, आपने एग्जाम्पल देखा होगा दिल्ली में, जब दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जब जेल से बाहर आए तो उनकी पार्टी में किस तरीके से जोश जुनून जज्बे के साथ उनका स्वागत किया, ठीक उसी तरीके से आप समझ लीजिए कि 24 घंटे के अंदर जो अभी जानकारी मिली, 24 घंटे के अंदर अगर बाहर निकलते हैं hemant Soren तो उनका भी स्वागत वैसे ही होगा, वैसे ही चीजें होंगी, क्योंकि जिस तरीके से अभी अभी जैसे ही ये जानकारी मिली, हमने जेएमएम के एक लीडर को फोन किया।
जी जी बिल्कुल। और jharkhand में विधानसभा चुनाव भी है, इस लिहाज से भी एक बड़ी राहत ये मानी जा रही है हेमंत सोरेन और पूरी पार्टी के लिए। आसिफ का आपका बहुत शुक्रिया, राकेश जी आपका भी शुक्रिया इस पर मेरे साथ जुड़ने के लिए। सीधा।